ये है हमारा poco f4 और इसके लिए आ चुका है मिंट ओएस का एक लेटेस्ट अपडेट जो कि हाइपर पे बेस है, जहाँ पे आप देखोगे कि अबाउट में आपको project hyper mint देखने को मिलता है और ये रन कर रहा है 1.0.1 के यहाँ पे इंडोनेशियन वर्जन के ऊपर, जहाँ पे आप देखो जो वॉलपेपर है उसके साथ एक अलग डिफरेंट एनिमेशन देखने को मिल जाता है और साथ साथ ये एक स्टेबल वर्जन है। तो इस मिंट ओएस में आपको क्या कुछ देखने को मिलेगा उसकी सारी जानकारी इस वीडियो में मैं आपको देने वाला हूँ। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं और अच्छा लगता है तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। यहाँ पे आपका है जो एओडी अच्छे से काम करता है, कोई दिक्कत नहीं आती और अनलॉकिंग एनिमेशन देखो काफ़ी ज़्यादा स्मूथ और स्लो दिखाई देता है, जो कि मुझे काफ़ी डिफरेंट और अच्छा भी लगा है। बाकी डिफरेंट आइकन पैक यूज किए गए हैं, जिसकी वजह से हर एक आइकन में जो कि सिस्टम वाले हैं आपको एनिमेशन देखने को मिलते हैं और ये काफ़ी ज़्यादा ब्यूटीफुल सा है जो दिखाई भी देता है। साथ साथ कंट्रोल सेंटर हमारा थोड़ा सा मॉडिफाइड कर दिया गया है, जिसमें आप देखो इसके कलर्स वगैरह थोड़े डिफरेंट आपको देखने को मिलते हैं और ये मुझे अच्छा लगा है। बाकी सेम वही चीज़ें आपको दिखाई देती है और पूरा का पूरा सिस्टम साउंड चेंज कर दिया गया है, जहाँ पे कुछ जगह पे थोड़े डिफरेंट साउंड आते हैं। स्क्रीनशॉट क्लिक करने पे लगता है कि आपने जो कैमरे से फोटो क्लिक किया है उस तरीके से कचक, जो कि अच्छा लगा। यानी बहुत सारी चीज़ें छोटी मोटी मॉडिफिकेशन यहाँ पे करी गई है। बाकी यहाँ पे आपको डायनेमिक वाले जो फीचर्स है वो सेम देखने को मिलेंगे और वॉल्यूम का बार देखो ये काफ़ी छोटा कर दिया गया है, जहाँ पे नोटिफिकेशन कंट्रोल भी आपको देखने को मिलता है। तो ये काफ़ी अच्छा और ब्यूटीफुल दिखाई देता है छोटा छोटा। बाकी यहाँ पे कैमरे की बात करें तो यहाँ पे आपको कैमरा देखने को मिलता है वही लाइका 5.0 जिसे हम कहते हैं, जो कि HyperOS में डिफ़ॉल्ट आने लग गया है, देखने को मिलेगा। फोर के का सिक्सटी एफ पी एस भी आपको देखने को मिलेगा, जो कि आप आसानी से यहाँ यूज में ला सकते हो। और हम आते हैं अपने सेटिंग के अंदर और अपने माई डिवाइस के अंदर यानी अबाउट फ़ोन पे, तो project hyper mint आपको देखने को मिलेगा, जहाँ पे स्टोरेज साइज की बात करें तो thirteen point four three G B आपको देखने को मिलता है सिस्टम डिफ़ॉल्ट स्टोरेज। बाकी यहाँ पे आपको देखने को मिलता है O S version, Android version, जो, जो कि आपको two thousand twenty three twelve one का देखने को मिलता है, यानी दिसंबर का है, जो कि Android 14 पे रन कर रहा है। और बाकी यहाँ पे आपको जो कर्नल देखने को मिल जाता है। बाकी स्मूथनेस की बात करें तो यहाँ पे जो ग्लोबल टाइप के रहते हैं ना स्मूथनेस, वही आपको दिखाई देते हैं, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। स्प्रिंग वाला यहाँ पे नज़र नहीं आता, बट ग्लोबल में भी ऐसा था, यहाँ पे वैसा ही है। एडिशनल सेटिंग में आपको मल्टी लैंग्वेज सपोर्ट देखने को मिल जाता है, जो कि आप आसानी से यहाँ पे यूज में ला सकते हो, कोई दिक्कत नहीं आती। और साथ ही साथ यहाँ पे आपको tab plus, floating window, memory extension और बाकी कॉमन ऑप्शंस मिल जाते हैं। रही बात फ्लोटिंग विंडो हमारा कैसा काम कर रहा है, तो यहाँ पे वही HyperOS वाले फीचर्स आपको देखने को मिलेंगे फ्लोटिंग विंडो के अंदर, जो कि आप यहाँ से यूज में ला सकते हो। और ये प्रॉपर हमारे जो वर्किंग भी रहते हैं, जैसे कि आप देख पा रहे हो इस तरीके से। और यहाँ पे आप देखो एनिमेशन कितने अच्छे तरीके से यहाँ पे ओपन होते हुए जो नजर आ जाते हैं, जैसे कि अगर मैं इसे ओपन करूँ तो नीचे से ऊपर की ओर है जो यहाँ पे निकल के जाता है। बाकी होम पे आते ही ये स्मॉल विंडो बन जाते हैं, आप साइड में करोगे तो ये बबल्स भी बन जाते हैं। बाकी आते हैं हम यहाँ पे फिर से जो कि हमारा एडिशनल सेटिंग है, जहाँ पे टाइम एंड डेट और रीजन मिलता है। इसके अलावा यहाँ पे बैटरी, जहाँ पे आपको हाइपर का मिल जाता है। प्लस एक्स्ट्रा यहाँ पे स्क्रीन ऑन टाइमिंग का फीचर्स भी ऐड किया गया है, जो कि अच्छा लगा मुझे। प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी, जहाँ पे प्राइवेसी सिक्योरिटी जो चाइना वाले देखने को मिलते हैं वो देखने को मिलता है। और जब भी टैब यहाँ पे ऊपर जाता है और फिर नीचे आता है तो आपको हैप्टिक फील होता है, जो कि अच्छा लगा। तो हैप्टिक कई जगह पे आपको नोटिस होगा। फेस अनलॉक फिंगरप्रिंट आपका जो प्रॉपर वर्किंग है, नो इशूज। साउंड के प्रोफाइल पे आपको देखने को मिल जाता है एडिशनल, जहाँ पे आप एक्स्ट्रा नोटिफिकेशन कंट्रोल इनेबल कर सकते हो। यहाँ पे वीडियो इनकमिंग प्रोफाइल वगैरह है और यहाँ पे डॉल्बी और हार्मन के भी ऑप्शन आपको है जो मिल जाते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे डिस्प्ले, जहाँ पे डार्क मोड की बात करें तो भाई ग्लोबल में काम करता ही है, तो यहाँ पे भी आपको वर्किंग मिलेगा। बाकी यहाँ पे एंटी फ्लिकर दे दिया गया है, जो कि काफ़ी अच्छा लगा। एडवांस टेक्सचर का भी ऑप्शन आपको मिलेगा। बाकी रीडिंग मोड और रिफ्रेश रेट में आपको 144 का भी ऑप्शन मिलता है, जो कि हमारे किसी काम का है नहीं, नाम का है, काम का नहीं है। ओके, बाकी अदर ऑप्शन आप यूज कर सकते हो। ए आई इंजन के ऑप्शन भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। अनदर आता है यहाँ पे हमारा जो कि है होम स्क्रीन, जहाँ पे ये go back to previous app और यहाँ पे जो क्लॉक आप चाहो तो हाइड कर सकते हो, जैसे कि मैं ऑलवेज हाइड कर दूँ तो होम पे आते हैं ये गायब हो जाएगा, चाहे मैं किसी भी टैब पे चला जाऊँ। देख रहे हो ना, यहाँ पे गायब है। अब यहाँ पे अगर मैं इसे सेट कर देता हूँ कैसे, तो ऑलवेज शो, तो होम पे जब क्लॉक रहेगा तो भी नजर आएगा, यहाँ पे आएंगे तो भी नजर आएगा, ये परमानेंट हो चुका है। अगर मैं इसे करता हूँ डिफॉल्ट तो ये होम पे गायब हो जाएगा, देखो गायब हो गया, बाकी जगह पे शो करेगा। तो ये छोटा सा चेंज यहाँ पे किया गया है, जो कि मैंने कुछ टाइम पहले भी आपको शो किया था। उसके बाद ऐप वेल्ट, जहाँ पे आप डैशबोर्ड वगैरह कर सकते हो, यू का सर्वर भी एक्टिवेट कर सकते हो। अभी जो डिफॉल्ट सर्वर है वो हमारा I think China वाला है, ठीक है। ये रहा, यहाँ पे अगर मैं टैप करता हूँ तो आप देखो चाइना वाला टैब देखने को मिल गया। और अगर मैं इसे यू पे स्विच कर दूँ यहाँ से, ठीक है, और रीस्टार्ट कर दूँ, तब हमें यू वाला देखने को मिलेगा इधर पूरा का पूरा ऑप्शंस, जो कि आप देखो अब इसका लुक एंड फील बदल गया है। और यहाँ पे जो सर्वर आएगा विजिट का वो भी आपका यू का आएगा। देखो डिफरेंट चेंज यहाँ पे लाया गया है। लेकिन अगर हम होम पे आते हैं तो होम पे जो विजिट सपोर्ट है ये भी आपका यू का हो जाता है ऐप वेल्ट की वजह से। तो आप यहाँ पे चाहो तो यू भी रख सकते हो या फिर यहाँ से डायरेक्ट इसे ऑफ कर दो और ये स्टार्ट कर दो, आपका फिर से चाइना वाला आ जाएगा। लेकिन हाँ, सम टाइम में इस तरीके से कीप स्टॉपिंग देता है, बट इग्नोर मारो, आपका वर्किंग रहेगा, बस दोबारा एक बार और रीस्टार्ट कर लेना। अब देखो यहाँ पे आपका चाइना वाला विजिट सपोर्ट आ गया और यहाँ पे जितने भी है वो सारे पेड वाले फ्री मिल जाते हैं। और पहले सिर्फ नॉर्मल लिखा हुआ मिलता था, बट, बट अब यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ मिलता है कि परचेज, यानी आपने सब कुछ जो परचेज यहाँ पे कर लिया है तो जो चाहो वो यूज कर सकते हो। जैसे कि मैं यहाँ पे जो यूज कर रहा हूँ एक दो विजेट्स वगैरह। और अनदर यहाँ पे सुपर आइकन भी वर्किंग है, तो जो भी आप चाहिए पेड वाले यहाँ पे यूज कर सकते हो। मैंने चेंज इसलिए नहीं किया क्योंकि डिफॉल्ट जो आइकन यहाँ पे दिए गए ना यार रियल में मुझे काफ़ी कूल लगे हैं और इसमें एनिमेशंस भी है, इसलिए मैंने इन्हें बदला नहीं है, बट हाँ काम करते हैं। सुपर फोल्डर की बात करें तो यहाँ पे आपको डबल एक्सेल वाला बेनिफिट मिल जाता है और कोई एक्स्ट्रा ऑप्शन नहीं दिया गया। बाकी हम आते हैं फिर से अपने होम स्क्रीन के अंदर, यानी हमारा होम सेटिंग जो कि लॉन्चर वाला था। तो यहाँ पे आपको देखने को मिलता है यू के अलावा new unlocking animation, double tap, icon hide वगैरह, डिसेबल एनिमेशन वगैरह, राउंड कॉर्नर ऑल विजेट, यहाँ पे अनलॉकिंग बाउंस एनिमेशन, उसके बाद यहाँ पे फोल्डर के ऑप्शन मिल जाते हैं, फोल्डर ब्लर वगैरह है। यहाँ पर रिसेंट आइटम भी आप आईओएस स्टाइल में चेंज कर सकते हो, बाकी ब्लर वगैरह भी आप कर सकते हो। रीस्टार्ट लॉन्चर भी मिलता है ताकि आप सारे सेटिंग को अप्लाई कर सको। यहाँ पे स्टेटस बार और नोटिफिकेशन के अंदर ज़्यादा कुछ चेंज नहीं है, सब कुछ डिफॉल्ट ही आपको मिलेगा। बाकी लॉक स्क्रीन में सेम चीज़ें हैं। वॉलपेपर स्टाइल के अंदर यहाँ से आप एओडी के जितने भी कस्टमाइजेशन है वो अप्लाई कर सकते हो और ये आपका डिफॉल्ट वॉलपेपर आता है इस मिंट के साथ। बट यहाँ पे हाइपर मिंट के कुछ एक्स्ट्रा एओडी ऐड किए गए हैं, जैसे कि आप देखो ये प्रोजेक्ट मिंट है, ये मिंट का है, अनदर ये मिंट का फिर देखने को मिलता है। तो ये पूरा जो टैब है ना ये मिंट वाले ही एओडी के साथ आता है। तो अगर आपको ये वाले रखने हैं तो आप यहाँ से ये चीज़ भी है जो रख सकते हो, जो कि आपको अपने लॉक स्क्रीन पे है जो देखने को मिलेगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। बाकी यहाँ पे जो हाइपर के फीचर्स आते हैं ना एओडी से रिलेटेड, वो भी आपको यहाँ पे दिखाई देते हैं, जो कि आप यहाँ से कस्टमाइज है जो कर सकते हो। तो ये भी आपको मिल जाता है। एओडी की टाइमिंग आप यहाँ पे चाहो तो फुल रख सकते हो, टेन सेकेंड रख सकते हो, या इसे ऑफ भी रखते हो, मर्जी आपकी। और मिंट की तरफ से एक और यहाँ पे एओडी है जो दिया गया है, जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो सिग्नेचर के साथ, तो आप इसका भी चाहो तो यूज कर पाओगे। बाकी यहाँ पे आपको मोर कनेक्टिविटी वगैरह देखने को मिलता है, अबाउट फोन वगैरह। इसके अलावा यहाँ पे ज़्यादा सेटिंग नहीं है। लेकिन अब हम आते हैं अपने होम स्क्रीन के ऊपर, ठीक है। तो यहाँ पे बाकी चीज़ों की बात करें जैसे कि परफॉर्मेंस रिजल्ट वगैरह क्या है, तो आते हैं अपने गैलरी पे। तो यहाँ पे आप नोटिस करोगे कि मैंने सब कुछ चेक कर रखा है और सेटअप कंप्लीट करने के बाद यहाँ पे सिस्टम डिफ़ॉल्ट इतने ही ऐप देखने को मिलेंगे। बाकी आप अपने नीड के हिसाब से डाउनलोड करो या फिर इनमें से जो भी चाहो हटा सकते हो। बाकी कैमरा वगैरह हमारा काम कर रहा है, मैंने टेस्टिंग किया था, सही है। और ये है हमारा गीकबेंच रिजल्ट, अच्छा लगा मुझे। बाकी ऐप इंस्टॉलेशन थोड़ा सा यहाँ पे डिफरेंट है, मैं आपको दिखाता हूँ। तो किसी भी ऐप के ऊपर आ जाते हैं और इंस्टॉल करके मैं आपको दिखा देता हूँ, जैसे कि हमारा एक्वा, ठीक है, ऑलरेडी ये इंस्टॉल्ड है। देखो किस तरीके से वर्जन दिखा रहा है कि आपके पास कौन से, आप कौन सा इंस्टॉल कर रहे हो इस तरीके से, और इस पर क्लिक करके आप इंस्टॉल भी कर सकते हो। जैसे कि हमारा ये वाला रहा, इस पर भी हम टाइम इंस्टॉलेशन करते हैं तो ये इस तरीके से इंस्टॉलेशन प्रोसेस कंप्लीट करता है। तो थोड़ा सा यहाँ पे मॉडिफाइड किया गया है, जो कि देखने में अच्छा लगता है। उसके बाद ये है अनटूटू स्कोर, जो कि काफ़ी सही है, परफेक्ट है। और वन डे के बाद मैंने जब दोबारा से चेक किया तो भी मुझे सेम रिजल्ट देखने को मिला। तो यहाँ पे स्टेबिलिटी आपको दिखाई देती है परफॉर्मेंस के अंदर, ये अच्छी बात है। बाकी हंड्रेड पे डालने के बाद यहाँ पे आप देखो सी पी टोटल तीन लाख बारह हज़ार मैक्स और मिनिमम यहाँ पे दो लाख सत्तर हज़ार नोटिस होता है, जो कि अच्छा है और नाइन्टी का परसेंटेज भी है विदाउट गेम टर्बो का। अगर मैं गेम टर्बो में डाल के परफॉर्मेंस बूस्ट करता तो थोड़ा और बेटर ही रिजल्ट हमें देखने को मिलता। बाकी यहाँ पे गेमिंग में आपको डिफॉल्ट सेटिंग मिलता है, कोई भी नाइन्टी पे अनलॉक नहीं किया गया तो ये होता तो भाई पबजी लवर्स और बीजीएमआई लवर्स के लिए थोड़े मज़े की बात हो जाती। बाकी बैटरी ड्रॉप जो कि 52 के बाद मॉर्निंग में आता है 48, तो फुल नाइट में 4% का बैटरी ड्रॉप गया है, जो कि स्टैंड बाई टाइमिंग हमारा रहा टेन आवर्स थर्टी थ्री मिनट का, जो कि मैं कहूँगा कि अच्छा है। बाकी यहाँ पे ये है हमारा अबाउट सेशन और एक सबसे बड़ी कमी जो कि आजकल मैक्सिमम रोम में नोटिस हो जाती है वो है डिवाइस का सर्टिफाइड नहीं होना। जैसे कि आप देखो डिवाइस नॉट सर्टिफाइड और यहाँ पे आपका सी टी एस फेल रहता है, तो आपको इसे मैनुअली पास करना पड़ेगा अगर आप यूज करना चाहते हो तो, अदरवाइज जस्ट वेट करो या फिर इग्नोर करो। और फोटो स्टोरेज आपको यहाँ पे अनलॉक मिल जाता है, तो ये अच्छा लगा मुझे कि ये अनलॉक दिया गया है। तो ये सारी चीज़ें हैं और वो मुझे रियल में काफ़ी इंटरेस्टिंग लगा है, काफ़ी अच्छा लगा है, सिवाय एक कमी के, वो है यहाँ पे डिवाइस का सर्टिफाइड नहीं होना। और एक चीज़ और मैंने यहाँ पे नोटिस किया है, एडवांस पावर मेनू तो दिया गया है, लेकिन जो मैंने नोटिस किया है वो मैं आपको दिखाता हूँ कि जब यहाँ पे डार्क यूज करता हूँ ना मैं, तो यहाँ पे इसका डिस्प्ले काफ़ी ज़्यादा ब्राउन हो जाता है, फिर ऊपर नीचे ऊपर नीचे आपको फ्लिकर टाइप का देखने को मिलते हैं। जैसे कि आप देखो यहाँ पे काफ़ी ब्राउन हो रहा है, जो कि आपको शायद नोटिस हो रहा होगा, डिस्प्ले काफ़ी ब्राउन ब्राउन देखने को मिल रहा है, जो कि हल्का ये डीप ब्राउन में है, लेकिन ये कुछ ज़्यादा ही वाइट ब्राउन देखने को मिल रहा है। अब यहाँ पे मैं होम पे आऊँगा तो ये सब कुछ यहाँ पे नॉर्मल है, बट यहाँ पे देखो फिर से ब्राउन थोड़ा सा अप हो गया, तो शायद ये नोटिस हो रहा होगा आपको। अब देखो ये थोड़ा डीप ब्राउन हो गया है, अब फिर से थोड़ी देर में फुल ब्राउन पे चला जाएगा। I don't know why ऐसा क्यों हो रहा है, और ये सिर्फ और सिर्फ मैंने इसी रोम के साथ नोटिस किया है, बाकी तो रोम में मैंने ये नोटिस नहीं किया था। फिर से यहाँ पे आते हैं, देखो फिर ये लाइट अप हो गया है, थोड़ा ज़्यादा वाइट जा रहा है, और फिर से यहाँ पे देखो नॉर्मल हो गया है। तो इस तरीके से ये चीज़ें मैंने यहाँ पे नोटिस करी है, जो कि शायद आपको भी देखने को मिले। और हाँ, इस रोम की एक चीज़ और ख़ास बात लगी है कि इसका जो ब्राइटनेस लेवल है वो बाकी तो रोम के कंपेरिजन में काफ़ी ज़्यादा बूस्ट किया गया है, क्योंकि जब भी मैं वीडियो बनाता हूँ तो मुझे ब्राइटनेस लेवल काफ़ी अप रखना पड़ता है, बट देखो यहाँ पे कितना डाउन मैंने रख रखा है, तो यहाँ पे डिस्प्ले ब्राइटनेस को बूस्ट करा गया है, जो कि आपको आउटडोर में और भी दिक्कत नहीं देगा, काफ़ी ज़्यादा ये ब्राइट रहेगा। जैसे कि आप देख पा रहे हो पूरा आपको डिस्प्ले वाइट वाइट देखने को मिल रहा होगा, बट मैक्सिमम जब भी मैं रोम का रिव्यू करता हूँ तो मेरा ब्राइटनेस लेवल कुछ इस तरीके से यहाँ पे होता है। और यहाँ पे देखो ये थोड़ा सा गड़बड़ी आपको दिखाई दे रहा होगा, मैंने फुल कर रखा है बट फिर भी ब्राइटनेस लेवल मुझे काफ़ी ज़्यादा कम देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे ब्राइटनेस जो है मैनुअल, इसमें थोड़ा सा एडजस्टमेंट और होने की ज़रूरत है, इंप्रूवमेंट होने की ज़रूरत है। ये भी चीज़ें मैंने यहाँ पे जो नोटिस करी है। बाकी ऑटो ब्राइटनेस की बात करें तो ऑटो ब्राइटनेस में मुझे कोई दिक्कत नहीं आया था, मैंने ऑटो ब्राइटनेस यूज किया है इस रोम को डालने के बाद, तो वो भी हमारा सही काम कर रहा था। अब डिपेंड करता है आपके ऊपर कि आप इसे यूज करना चाहते हो या फिर अभी जस्ट रिसेंटली मैंने हाइपर वी एन का अपडेट प्रोवाइड किया है उसे आप यूज करना चाहते हो, क्योंकि दोनों रोम काफ़ी अच्छे हैं, बट यहाँ पे कुछ माइनस पॉइंट देखने को मिलते हैं और वहाँ पे ऐसा कुछ माइनस पॉइंट देखने को नहीं मिलता। तो आप साइड बाई साइड दोनों को वन बाई वन देख लेना, उसका डिसाइड कर लेना, इंस्टॉल कर लेना। इंस्टॉल करने का तरीका सेम टू सेम है, just wipe flash format and reboot, ज़्यादा कुछ यहाँ पे करने की जरूरत नहीं पड़ती। ओके, मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, tata, bye bye.